टीवी का पॉपुलर शो bigg boss 17 खूब टीआरपी बटोर रहा है। शो को काफी पसंद किया जा रहा है और अब तक शो के 3 कंटेस्टेंट्स आउट हो चुके हैं। वहीं अब सलमान खान के शो से एक और सदस्य का सफर इस हफ्ते खत्म हो गया है। इस weekend ka vaar शो में एंटरटेनमेंट के साथ ही काफी ड्रामा देखने को भी मिला। जहां एक तरफ शो में एक वाइल्ड कार्ड एंट्री हुई है तो वहीं एक सदस्य बेघर भी हो गया है। शनिवार के वार में पहले तो सलमान खान और खानजादी की लड़ाई देखने को मिली है। इस दौरान भाईजान ने खानजादी को घर से जाने के लिए भी कह दिया। वहीं शो में सेलेब्स के फेवरेट ओरी की भी वाइल्ड कार्ड एंट्री हुई है। ओरी ने आते ही अपनी बातों से सलमान खान को खूब हंसाया और उन्हें इम्प्रेस किया। वहीं शो में सनी लियोनी और अभिषेक सिंह ने भी बतौर गेस्ट एंट्री मारी। सनी और अभिषेक ने घर वालों के साथ एक टास्क भी किया जिसमें उन्हें बताना था कि किस सदस्य से उनकी बॉन्डिंग नहीं हो पाएगी। इस पर खानजादी अभिषेक कुमार का नाम लेती हैं। इसके बाद सारा ड्रामा शुरू हो जाता है। अब बता दें कि शो से एलिमिनेट होने वाला सदस्य कौन है। इस हफ्ते जिसका सफर बिग बॉस से खत्म हुआ है वो और कोई नहीं बल्कि जिग्ना वोरा है। जिग्ना कम वोट मिलने की वजह से शो से बाहर हो गई है। जिग्ना के घर से एलिमिनेट होने पर रिंकू और मुनव्वर काफी इमोशनल नजर आए। बता दें कि जिग्ना वोरा से पहले सोनिया बंसल, नावेद सोले और मनस्वी ममगई शो से बाहर हो चुके हैं। इस बारे में आपको क्या लगता है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। फिलहाल इस रिपोर्ट में केवल इतना ही। ऐसी तमाम और बिग बॉस से जुड़ी खबरों के लिए देखते रहिए Reporter Ji.